शाम होते ही हमारे पेट में चूहे दौड़ने लगते हैं। उस टाइम तो हमें कुछ चटपटा खाने का मन होता है। तो ऐसे टाइम के लिए मैं आपके लिए बहुत ही चटपटा और नमकीन रेसिपी लाई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और इसे बनाने में समय भी बहुत कम लगता है। तो मैं आज आपको बताऊँगी पोहा चिवड़ा नमकीन कैसे बनाया जाता है। पोहा चिवड़ा नमकीन बनाने के लिए सबसे पहले मैंने गैस ऑन किया, उसमें कढ़ाई में तेल डाल करके उसको गर्म कर लिया और मूंगफली के दाने को मैंने कुरकुरे तल कर निकाल लिए। जब मूंगफली के दाने कुरकुरे तल के निकाल लिए, उसके बाद में मैंने उसमें डाला है सूखे नारियल के पतले कटे हुए टुकड़े। इसको भी हमें ब्राउन होने तक तल करके निकाल लेना है। जब ये तल करके निकालेंगे तो अब हम इसमें डालेंगे किशमिश। कुछ किशमिश के दाने डालेंगे, उसको भी तल करके निकाल लेंगे। आप चाहें तो इसमें और अन्य ड्राई फ्रूट्स भी डाल करके तल कर निकाल सकते हैं, जैसे काजू, बादाम या तो फिर मखाने, जो आपके पास अवेलेबल हो वो ड्राई फ्रूट्स आप उस ले सकते हैं। अब गरम तेल में ही करी पत्ता और हरी मिर्च के टुकड़े तल करके निकाल लेंगे। ये हरी मिर्च पहले से सूख गई है और थोड़ी सी लाल हो गई है, वही सूखी मिर्च मैंने इस पोहे में डाले हैं, उसको मैंने तलकर निकाल लिया है। अब हम इसमें धीरे-धीरे करके मोटा पोहा डालेंगे और उसको भी तल करके निकालेंगे। तलने के बाद पोहा दुगना हो जाता है फूल करके और इसका जो रंग है वो सफ़ेद ही रखिएगा, ब्राउन नहीं होने देना है। जब पोहे तला जाए तो उसका तेल हमें अच्छी तरह से निकाल लेना है। इसी तरह से हम बाकी पोहे भी तल करके निकाल लेंगे और उनका तेल अच्छी तरह से निथार लेंगे। देखिए, सारे पोहे जब हमारे तला जाएं तो उसके बाद हम पोहों को और जो भी जो सामग्री हमने पहले तली है उसको एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। उसके बाद उसमें हम डालेंगे स्वादानुसार नमक डालेंगे और डालेंगे हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। इनको भी हमें चारों तरफ अच्छी तरह से डालना है। फिर हम डालेंगे पीसी हुई चीनी। इसको भी हम अपनी इच्छा अनुसार जितना हम पसंद करते हैं मीठा उतना हमें लेना है। और बाद में हम डालेंगे इसमें अमचूर पाउडर। ये इससे चिवड़े में खट्टापन आता है और चीनी से मीठापन। तो, तो ये तैयार हो जाएगा हमारा खट्टा मीठा घर का बना हुआ शुद्ध तरीके से चिवड़ा। ये जो चिवड़ा है बहुत कम समय में, बहुत कम सामान में घर पर शुद्ध तरीके से बनकर तैयार होता है। यही चिवड़ा हम यदि मार्केट से लेंगे ना तो बहुत महंगा होगा और उसमें शुद्धता का भी ध्यान नहीं रखा जाएगा। तो इस तरह से हम खट्टी मीठी नमकीन पोहे बहुत ही बढ़िया तरीके से घर में बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये बड़ों के साथ-साथ बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। तो तैयार है हमारा खट्टा मीठा पोहा चिवड़ा नमकीन। यदि वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।